तो स्वाधत है आप सबकाईवर फिर से आपकी यूटूब चैनल दीसी अकैर्मी में और आज हम सब क्लास 10 की टॉपिक पढ़ेंगे और पूरी बायोजिय हम सब पढ़ेंगे रेगुलर वाइस पढ़ेंगे और टॉपिक वाइस पढ़ेंगे तो आज हमारा पहला चेप्टर है जिसका नाव होता क्या है जिसका आप होता life process आई हम life process के बारे में study करते हैं कि life process क्या चीज़ होता है और life process कितना हमारे लिए important होता है तो शरील स्टार्ट करते हैं वीडियो लास तक देखेगा तब आपको पूरा समझ में आएगा आज मैं life process का basic बताने वाला हूँ क्या बता हूँगा? अगर आपको basic आगया तो आपके लिए कोई भी दिक्कत होने वाले ही नहीं होगी और आपको पूरा चिप्टर आसानी से समझ में आजाएगा देखें अगर हम life process की बात करेंगी तो उससे पहले हमें पढ़ता होगा living की बारे तो life process पहले आपसे question पूछा आता हे वर कि a कूछन ह में कि what is living जो question है पूछ लिविंग कॉछ यहादः पूछा जाएगा living कौन है मैंने एसी question करती है. what is living सबसे पहला question यह है कि living कौन है भही अगर कूछ चिक जिन्दा है तभी तो life process करेगा तो लाइप प्रोसस करेगा नहीं, नाल लिविंग तो रिस्पासिन करेगा नहीं, नाल लिविंग तो मौमेंट करेगा नहीं, तो सबसे पैला कुछन है आपका NCR रचा, कि what is living, living क्या होता है उसके बारे में हमको जाकारी लीए होता है, समझते हैं और कुछा क्या होता है, द respiration living beings क्या कर सकता है respiration कर सकता है पहली और दूसरी living candon reproduction जो living होगा वो अपनी तरह बच्चे पैदा कर सकता है और यह characteristic non-living boss वोगा नहीं करती ही तिसरा living यह होगी और लिविंग कर सकता है एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक अगर लिविंग हुआ तो लिविंग मेंड़ा पाप सेल अगर कोछी जिंदा होगी तो वह सेल से बनी होगी ठीक नेक्स्ट जो होगे अपका लिविंग के इन गुरू लिविंग गुरू कर सकता है उसके अंदर गुरूथ हो सकता है नेक्स्ट लिविंग है मेटाबोलिजम लिविंग है मेटाबोलिजम लिविंग के पास मेटाबोलिजम होगा स्वाचिम्या डी ये सारी करेक्षेस्टिक होती हैसं और आप से पूछे की नौ लीविबीं की बारे ला गता है तो उसका सीधा लगा देरा तो अगर कोई पूछे बीबींग क्या है तो कहांगे Lebens जो होता है उसकोelle कर सकता है Respiration क्या term होता है आप हम आगे बतायें गें यहाँ बस term की बात रखेंगे Living kind and reproduction, living reproduction कर सकता है Reproduction का मतलब होता है अपनी तरह भच्चे उत्पन करना उसी को हम बोलते है Reproduction, living move कर सकता है इसका मतलब गर मैं living हूँ तो मैं move कर सकता है लेकिन प्लांट तो मूब नहीं करेगा, तो इसके वेश पे प्लांग को लिविंग नहीं बोल सकते हैं, तो जो बिसकली जो हुमन है, जो है, जो ही मुविबल है तो बतलब ये देखा गया है कि जो लिविंग और जिम होता है जारे तर वो मूब करता है, एक अस्थान से दू अगर कोची लिविंग है तो जरूर से बने होगी राइट, चली लिविंग के अगर जिंदा है तो ग्रोव करें आपने देखा पहले चोटे पैता हुए थे, आपको साल बात बड़े हुए तो आपके साइस बढ़ गई, आपके हाइट बढ़ गई, तो लिविंग के अतर मेडे करता है और बबाद पैंके स bulunब्क्राइब करेंुए छावस कि और बजदी अगर हम इंद फेशाएन का मतलब होता है थे चत्रत बड़े सहें कि और अगidas होते हैं य। य। अगर हम मेडाबलिजम काते है, तो आइस समझते हैं. Metabolism एक ऐसा संस्टेंस है उसका मतलब होता है सम टोटल आफ और रियक्षिन सम टोटल आफ और रियक्षिन प्रिजेंट इंसाइट आवर बाड़ी हमारी बाड़ी के अंदर जितने भी रियक्षिन होते हैं उसे मेटाबलिजम कहते हैं अब जिससे मने ख़ए हमारे मुख में लार बनना एसी याल बनना बहुत सारी सेक्रिशन होना रियक्षिन चलती है तो हमारी बोड़ी के दर जतनी भी रियक्षिन चलती है उसको मोलते हैं मेटाबलिजम और सबसे खास बात होती है कि अगर कुछी लीविन है तो उसी के दर मेटाबलिजम होता है और किसी के पास मेटाबलिजम नहीं होता है अगर मैं बोलू कि मेटाबलिजम क्या हो तो मैं मेटाबलिजम को आपको विस्तारूप से समझा देता हूं कि मोटा जो बोलिजम होता है यह आपको दो टाइप का होता है पहला होगा आपका केटाबलिजम ठीक और दूसरा आपका होगा एनाबलिजम एनाबलिजम तो दोनों अलग अलग टाइप के होते हैं अच्छा अच्छा इसका एक ट्रिक भी बने बनाया है जिसे माली जब को नाया तो यह फस्ट्यर की टॉपिक है फस्ट्यर में आपको पढ़ाया जाले जब आप बाई जी लेंगी लीविंग वर्ड का पहना चप्टर में तो इसका इसका याद करसाओ है याद करनी का एसी एणिडीस टिक्स अगर अपको अच्छा इसका अच्छा मतलब होता है एण औरहराः जाएण औरहराइख याद इसका नाम आतानाम है कंस्ट्रक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् इसलिए लिखा गया है एक तो सी का मतलब होता है कि इसी का मतलब होता है कि कि इसी चीज़ का डिस्ट्रक्षन चर रहा है इसका मतलब है किसी चीज़ को तोड़ा जा रहा है इसका मतलब यहां सिंपल से हमने कॉंपलेक्स बनाया है तो यहां हम क्या करेंगे यह हम क्या करेंगे complex को break करेंगे simple में तो complex किसमे break होता है simple उसे हम क्या बोलते हैं उसे हम क्या बोलते हैं catabolism या destructive process तो अगर आपसे पूछे कि anabolism का दूसरा नाम क्या है तो आपका इन यह constructive है अगर आपसे कुछ है कि कैटाबलिज्म का दूसर नाम में तुसरे बोलेंगे डिस्ट्रक्टिव छोटी सी बात असमें कोई बड़ी बात नहीं अच्छा आप कह सकते हैं सर इसका एक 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 जाम्पल आपका है जिसका नाम होता फोटो साइन्थसिस नाम सुना होगा तो आप आपसे कभी भी पूछिये बताइए फोटो साइन्थसिस कौन सा प्रोसेस है तो आप यार से बोलेंगे यह एनाबोलिक है या कस्ट्रक्टिव प्रोसेस है अच्छा इसका एक जाम्पल क्या है इसका एक जाम्पल है आपका डिस्पारिशन राइट इस्पारिशन अब प्योवार महों आपको हुआ ठीक शीष्ग तो अब यह फाला गशिशन अपका करें इस्टार डेकर होता एक डांप образन इसके बाद हम इस्ट्प पढ़ेंगे तो आपके संग्निशन पितरिक कि या पानध मिक्टिशन में गरंगें? मैं इसको समझते हैं मुलू क्यों थेवे देखिए अब आपको क्या वगरता है? हम ने वको बताया क्या होता में अगर आप सबोर कूछокой करया कि लिविग में क्या जानतें अपकर जानता में क्या जर्ऺंग नीरे में इस किरो का सकता में € लिबिंग वो होता है जिसके अंदर ग्रोथ होता है लिबिंग वो होता है जो सेल से बना होता है लिबिंग वो होता है जो मूब कर सकता है लिबिंग वो होता है जो रिस्पारिशन कर सकता है लिबिंग वो होता है जिसके पास इसक्रिशन हो सकता है विस्थमेश्ट को हो जीकूड के फार्मे, फिर चिछा बाते, थिक आईए, तो आब में पढ़ना है, लाय प्रोस हैस, क्या पढ़ना है, लाय प्रोसेस, तो अब यह लाइप्रोस की डेफिनीचन हम सकुझते हैं, देखिते, लाय प्रोसेस का मतलब होता है, हिंदी में बॉलेंगे तो इसका मतलब परफॉर्म बाइ लिविन ओन इजम, इसकी दपनिशन है, तो मैंतें इर लाइप अ इसर्थ, यायन मैंतें इर लाइप अ इसर्थ, इसर्थ, यह ह criteria है, तो लाइप प्रोससि这ु अप्रोसस की definition है, अब लाइप प्रोसस का मतलब क्या होता है समझते हैं जैसे हम ने कहा, यह ने लाइप प्रउस इससanu है लाइपरस का मतलब यह होता है कि जब कोई living on-rijem चाहता है धर्ती पे जीने के लिए तो अगर उसको इस धर्ते पे रहना है तो उसको कुछ बेजिक फंसन करना पड़ता है मतलब उसको अगर अपनी बोडी को इस धरती पे चलाना अगर उसको अपनी बोडी को जिंडर रखना होता है तो न आप चैनले क्हार वे सकता है पुछ इवा बेसिक हंसन में क्या आप आता है तो बेसिक ठंसन में आप आता है जैसे मानud year,ா पुछ लिए respiration तो अगर कोई or nossa मिले धर उसकी लाइक क्रोसस अभी चलेगी नगिए जब उसका respiration सहीज चलेगा इसका मतलच सही काम करना चाहिए मतलच काम क्या सही काम बना चाहिए लंग्स फिर पुछी का सर्कुलेशन कह सकता है सर्कुलेशन तो सर्कुलेशन में कौन आता है आपका हर्ट होता है यह हर्ट है यह सही काम करना चाहिए आप सिर्पुछी का इस्कृरिशन excreation तो excreation में कोन आता है mainly thou mastidny आते ale और फिर होगर digestion és diversity system ऑता है digestive system ऑता है सजमयाद इसका मतलब यह हुआ कि कोई भी ऑड़ जम अगर basic function कर रहा है अब इसमपडे समझी अर्थ पे क्यारहिए life तो कोई भी लिविग ओन जो है अगर वो मिंटेन करता अपनी लाइप और धर्थी पे तो कह करके हैं, कब कईसी मिंटेन हो उसकी लाइप, बेसिक फ़नसन परफॉर्म करके, अब बेसिक फ़नसन क्या है उसका, रिस्पारिशन है, सर्कुलेशन है, इस्कृरिशन है, डाइज जालाता है इसको बीमारी हो जाएगे, पर दिर वाइसकी मौत हो जाएगे, मर जाएगे, सिंपल सी बात है, सवजी गारता है, तो इसका मतलब होता बेसिक फ़नसन, तो सिंपली कह सकते हैं, कि जब कोई ओनली जब चाहे हो प्लांट हो जाएए, इंड मल हो वो एक इस्पेस कुछ ऐसे इस्पेसल फंसल करता अपने अंदर जिसके करण वो इस धर्टी पे जिंदा रहता है और वो बेसिक फंसल क्या होते है रिस्पारिशन, सर्कुलेशन, इस्क्रिशन और डाजेशन यही चीज हमें पढ़ने होते हैं इस पुरी चेप्टर में लाइक प्रोसस्ट में दूसरी बात, जब हम फिस्टियर में जैसे माल जीजिए आप कम अनुब फिस्टियर में बाइलोजी लेंगे तो पहले चेप्टर का पूरा कम से कम फिस्टियर में आपको 10 चेप्टर मिलेगा इसलिए 10 चेप्टर को अच्छे से फार्म लेजेगा बहुत ही इंपॉर्टे कम से कम आज चेप्टर, नौ चेप्टर और 10 चेप्टर में बहुत है तो इसमें क्या है अब मैं इसको समझाओ और जैसे माल जीजिए मैंने कहा अगर लाइफ प्रोसेस चलाना है तो लाइफ प्रोसेस चलाना है अगर मैं हिंदी में लिग देता हूं चलाना है अरगने रिस्पारिस्ट्य शर्कुलेशन इसकषिन डइशिन सब कराना है तो और निजम वो क्या चलीए और निजम को क्या चाहिए? फुड चाहिए, क्योंकि वो तभी काम करेगा ना, जब आपको इनर्जी मिलेगा, मैं तो मुझता ही है, तो लाइप प्रोसेस को चलाने के लिए और निजम को चाहिए, फुड चाहिए, और फुड आएगा, तभी तो ही सब चलेगा, क्योंकि अगर हम फुड की बात करेंगे, तो हम फुड की बात करेंगे, तो हम फुड की बात करेंगे, तो हम कह सकते हैं, इट is a kind of fuel, ये क्या है ? kind of fuel है इट is a kind of fuel, क्या देता है ? provide energy, क्या देगा ? provide करता है क्या ? energy, सब्सक्राइब तो अबस्तो कुछ खुढ क्या है ? तो बोलेंगे खुढ क्या होता है ? इस एक kind of fuel है, वो हमारी body को energy देता है. आपकी body, तरह क्योंकि से सफाइध हाँ कवे तो कमाने का है, और खाने का है. सब्यूमान आप जायए तो हम सुबह साम, दो बार ते बार खाते हैं क्योंकि हमारी बॉलते हैं तो भी एनरजी extensively होता है हम लडाइज़ बारब करते हैं तो भी एनरजी लटाय होता है तो अगर हमसे कोई पूछे के फूट के बारे कुछ बताईए, तो हम कह रहे हैं, फूट दो तरीकी का होता है, यह नाम याद रखिए का बहुत इंपॉर्टेंट है, तो एक फूट होता है, सिंपल फूट, और यह होता है, कॉम्पलेक्स फूट, अगर सिंपल फूट के हमसे कोई बात करेगा, तो हम बहुता है, उसका नाम होता है, गुलकूज, और कॉम्पलेक्स फूट का नाम होता है, अपका, स्टार्च, और नोट पाइंट यह अद रखिएगा, स्टार्च, और गुलकूज, और यह सारे के सारे का है, और फॉर्म stips को आद किसके की साराण पार्ण डिटके कराम हो, नियसे सब कर्कूज कोई तो यहां तक आपको मेरी ख्याल से सब्स्माल कोई कोई क मैं अब फूट की बात करेग अब संगाएंगा, अब सबजए, अलग पोण बढ़ाते हैं, अब मालीची फुट तो है, हमें पता चल गया, फुट है, अगर फुट हमारे पास है, फुट हमारे बोडी के अंदर आ रहा है, तो हमारा life process चलेगा, हमारा basic process चलेगा, लेकिन फुट को लाए कहां से, यह भी बात है, फुट को उगाए कहां से, तो कौन सा फुट खाएंगे माटी खाएंगे, पानी पीएंगे, तो फुट में तो अलग हो बनाइटे होती है, यह भी दिमाग चलाने के बात है, तो यह कहा गया आप, कि फुट को पहले ही समझे, फुट आता कहां से, तो हर अलग अलग तरीके से लेता है, कोई किसी का खुण चूस रहा है, कोई करेंगे, मच्छ की बात करेंगे, तो यह सब खुण चूस रहें, आपके, आपके सर में जू होता है, जो क्या करता, आपके सर में अपना वो मुका जो फ्रेंट पार्ट होता, तो सक बाता है, और उसे ब्लट को सख कर लेता है, खटमल का नाम सुने है, तो हर और अलग अज अगर फ्रूट को लेना है, उसे को बोलते है, नियूटीशन बोलते है, अघर फ्रूट को लेना ही क्या होता है, नियूटीशन होता है, आप कहेंगे सार, नियूटीशन का डापनेशन नंसलीशा न है, आए समझते, मतलब कह सकते हैं, खाना खाने के diri, टॉbir siını और तो हर तो अगर मैं बोलो निट्रिशन के बारे में नेक्स टॉपिक है अगर मैं निट्रिशन के बारे में बोलो कि निट्रिशन क्या होता है तो समझें निट्रिशन का मतलब होता है इंटेक अभूर या मैं डाफिशन भी सेता हूं कि दा प्रोसेस एक ऐसी प्रेकरिया okay okay in which the crisis of serum decorous the process in which country रहे सोली रहानना है लिज़ में दें यारं यार ओन के जैङक का बील यह सेकज़ी तौक्या działत देजुक Gaza में और जिवर कर देजा के लाहननOOOO हो गया यहां लेखे and intake the body for growth development and अगल लेता हूँ source of energy अगल सभ़ज में ना इसका मतलब आप भोजन क्यों करते हैं definition लिखा गया है nutrition एक ऐसी process है जिसमें onism क्या करता है भोजन को लेता है अपने body के अदर लेके जाता है किसलिए growth के लिए development के लिए source of energy के लिए कि nutrition का main मतलब या गड़ी क्या मतलब में गड़ी nutrition जब जब आएगा तो गड़ी लेके आएगा अब note की गड़ी तो हम कहने रहे G का मतलब होता है growth D का मतलब development और E का मतलब energy तो nutrition का main मक्सद होता है कि autism का growth कराना उसका development कराना और उसके अंदर क्या देना energy देना यह छोटे सी बात है तो यह रही nutrition की definition अब हम nutrition का flow chart पढ़ेंगे कि nutrition कितनी type का होता है क्योंकि हर onigyum अपना खाना अल्ग तरीके से लेता है हमने बताई यह चीज तो symbols लेके complex दाफ चलेंगे और plant को इसमें involve करेंगे ठीक है चलिए इसका पहले photo यह पढ़ेगा चलिए तो हमसे यह रहा nutrition का flow chart तो nutrition कितनी type का होता है तो मैं यहां बना रहा हूँ nutrition का पहला होता है artotropic nutrition nutrition और इसमें दूसरा होता है आपका heterotropic nutrition heterotropic nutrition यह ना होता है तो पहला होगा artotropic दूसरा होगा heterotropic nutrition अब artotropic का मतलब क्या होता है artotropic का मतलब होता है कि जो अपना बोजन खुद बना ले downism which made their own food heterotropic मतलब होता है downism they cannot make their own food simple term अब artotropic में क्या होता है इसमें होगा इसमें होगा इसमें होगा इसमें होगा अलगा plant yuglena इसमें लिसकते हैं आप ऐसे green plant की बात करेंगे green plant और इसमें लिसकते हैं जो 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 करते हैं अब इसका मतलब क्या होता है तो autotropic में दो लोग होते है, जो light के परिजस्वे अपना version बनाते हैं, इसको मैं पूरा बताऊंगा, बस अभी आपका mind map है, जो light के परिजस्वे अपना version बनाते है, उसे बोलते है photocyanthesis, और जो chemical के परिजस्वे अपने खुद का version बनाते हैं, उसे बोलते है, क्या, chemo-scientesis कहते हैं, ठीक, हीटोटर्प में कितना आता है, हीटोटर्प में अपके कितना आएगा, 3 आएगा, A, B, C, पहला आएगा आपका parasite, या माल लेजी पहला आपका, मैं रखता हूँ, सप्रो 5, सप्रो 5, तो ये क्या करते हैं, dead decaying, मतलब सरा गलाब, चीजों मोग खाते हैं, मतलब प्लाइन सड़ गया हो, इंवल सड़ गया हो, तो ये सप्रोफाइट होते हैं, इसमें एक जहां पर आपका आता है, जलतार फंजाई, आएगा, फंजाई में कोन आएगा आपका, इस्ट आएगा, मसरूम आएगा, ये सब अलग लग नाम होते हैं, मकर आएगा, तो ये सेप्रोफाइट होते हैं, जो सड़ा गला खाते हैं, इसके बारे में डिफाइन में सब को करूँगा, अब बोई दिख करने आएगे, फिर आपका परासाइट, परासाइट वो होते हैं, जो किसी भी ओंटिजम को खाते हैं, किसी भी ओंटिजम से अपना भुजन तो लेते हैं, उसको मारते नहीं, जैसे मच्छ, मच्छ हमारे बोड़ी पैटाई करता है, और अटाई करने के बाद हमारे बोड़ी से ब्लेड लेता है, हमें मारता नहीं इसे जोक है, ऐसे अपने धेलो का नाम सुनोगा, खटमल का नाम सुनोगा, तो खटमल क्या करता, अपकी बॉड़ी में अपना नोड इंसर्ट करेंगा, वहाँ से ब्लड ले लेगा, आपको मारता नहीं, तो वह पैरसाइट है, तो इस जंपर इसमें को नहीं का लीच आता है डिपो वारवाता है, यह सम नाम है, यह मास्कीटो आता है, पैरसाइट को दो रूख होता है, उसको आगे बताएंगे, अब आपको आता है होलो जोई, तो हूलो जी का मीन मुंत्त क्या होता है, को बलेस हर्माफोर्ट को सिंपल में करवड करना, उसमें आपको जाने इसको बता देते हैं आपको इसे होलो जय में भी पार्ट होता है ना इसका तो इसमें पार्ट कौन-कौन से देख लीजिए एक नाम सुनोगा अपने हर्भी औरस पर नाम सुनोगा करनी औरस मीट खाने वाला फिर नाम सुनोगा ओम्निवरस सब कुछ खाने वाला मतलब गलिंदर एक नाम केरियोन फीडर केरियोन फीडर इसको बोलते हैं इसकेवेंजर इसको हम कह सकते हैं और इसकेवेंजर इसकेवेंजर बोलेंगे तो इनको हमें अलग अलग पढ़ना को ऐसे दिक्कत नहीं है हम सब अलग अलग पढ़ेंगे तो आज इसको बड़ा समझ लीजिए निट्रिशन का सिरह सा मतलब होता है कि भोजन को किसी भी प्रकार से अपने बोडी के अंदर ले जाना और उससे हमारे बोडी का ग्रोथ हो डबलमेंट हो हमारे बोडी में इनर्जी निकले जाना इसकोल्ड है यह कट रहा है चली कट रहा है तो कहां से कट रहा है बस वह यह यह दो अप्छा यह जो आप देखें तो निट्रिशन क्या होता है और सर्था कर आपर हम नीट्रिशन ब स्गोड़ होता है अगल उत्षी हो जो अपना भॉजन खुदफम का इसमें भी बच्ची कंस्वरी होते जो पना भॉजन खुदब मतलब क्या है पता देते हैं जिसन नहीं कहा कि हमारी मम्य अम्मी भी तोार्जन बनाती है आप गेहु से आटां बना सकते और आटें से रोटी बना सकते आप गेहु नहीं पैदा कर सकते हैं… तो जो गेहु पैदा कर रहा है, वही है आटड्रॉप इसका मतलब गेहु नहीं बना सकते हैं न New तो गेहो को बनाने वाला है और अटोडोप हैं तो मलाएका तो आप तो पूक में पना ले खेगे आप किया गेहो बना लेंगे ये स्मिनल पना पाइगे क्यों आप आ्रोटरॉप है ही ने, इस नहीं से, पूक है की ऑर्टरॉप वह होता है ाना बोजय खुद बनाता है हम तो बना बनाया बोजय खाते है कि तो ऩुद भुझ को गेammो मिल जाए डाल बन जा Seems तो अट्रोम बाटलम को बनाता हो जो पना बोजय खुद बनाता हो और वह dependent होता है इसमें अजने आता है फोटसक्रावगा आप की सिस्थ detta जैसे लोग होते हैं, आटोट्रोप का एक्सेप्शन भी होता है, मैं आपको पता हूंगा, केमो साइंचिस वो होते हैं, जो चैम्ट के परिजस अपना बुचल बनाते हैं, इनसे इपका डिफिशन लिखाई जाएगी है, आपको टेंसल लेने की जरूर्द नहीं है, हीट्रो मात जैंतर फंजाई या तो यह जाते हैं, पैरसाइट के बात करेंगे तो पैरसाइट वो होता है, जो पिसी भी ऑन्यूम से भोजन ले लेता है, लेकिन उसको मारता नहीं, जैसे मच्छर हुआ, आपके बौड़ी से ब्लेड लेगा, तो यह सब जो होते हैं, यह ब्लेड क को सिंप्लर फार में तोड़ते हैं, इसमें आपका एगा, हर्भी वरस, कर्निवरस, ओमनिवरस और केरियोन फीडर, यह उससे को बुलते हैं, तो हर्भी वरस का मतलब समझते हैं, जो सी प्लांट यह तो बच्पन से पढ़के आ रहे हैं लोग, कर्निवरस जो मीड खाता और केरियोन फीडर और केरियोन फीडर का मतलब होता है, जो मने हुई जैनवर वोग खाता हूं, जैसे इसमें आता है, अब इसकी बात करेंगे जिसमें बच्चे एक्जामबर पूछते हैं, तो इसलिए आपका पहला आता है, क्रो आएगा, हाइना आएगा, वल्चर तो क्या बहलेंगे, क्रो, हाइना और वल्चर बहलेंगे, क्रो, हाइना और वल्चर, सुलिए आना, ये चीज़े आपका समझ में आने चीज़ेंगे